Actor Bina Paiso ke Mumbai में कैसे Manage करें, ये एक सवाल आ, मेरे किसी सब्सक्राइबर ने, मेरे व्यूअर ने कमेंट में पूछा था। और ये ना बहुत सारे लोगों का एक कॉमन सा सवाल है कि सर बिना पैसे कैसे सर्वाइव होगा, कैसे Manage करेंगे, क्या करेंगे। तो दोस्तों देखो, एक चीज़ मैं बोलता हूँ कि बिना पैसे कुछ होता नहीं है, तो वो तो आप दिमाग से निकाल दो कि बिना पैसे कुछ Manage होगा। हाँ, पैसे को कैसे Manage करना है, किस तरह से प्लानिंग करनी है, वो चीज़ मैं आपको बता सकता हूँ, उसके कुछ सजेशन मैं आपको दे सकता हूँ। सबसे पहली चीज़, अगर आप मुंबई आते हैं तो आपको पैसा क्यों चाहिए और कितना चाहिए, पहला सवाल ये है। तो देखिए, पैसा यहाँ पे आपको चाहिए अपने सर्वाइवल के लिए, आपको किसी को देना नहीं है। यहाँ पे कोई पैसा नहीं माँगता, कोई किसी को पैसा नहीं चाहिए आपसे, आपको सिर्फ अपने सर्वाइवल के लिए पैसा चाहिए। और यहाँ पे कितना चाहिए वो भी मैं आपको बताता हूँ। कितना चाहिए कि अगर आप अकेले रहते हैं एक अच्छा पीजी लेके, तो आठ से दस हज़ार में बहुत अच्छे से Manage हो जाता है, जिसमें आपका रहना, खाना और आपका घूमना फिरना वो भी उसमें Manage होता है। और अगर आप तीन चार लोग शेयर करके एक रूम ले लेते हैं तो ये पाँच से सात हज़ार में ये खर्चा आपका निकल सकता है। और जिसमें मतलब दो से तीन हज़ार आप मान के चलो आपका रूम का एक किराया चला गया, और बाकी दो तीन हज़ार आपका खाने पीने का, और हज़ार पंद्रह सौ घूमने फिरने का, तो मतलब हम ये मान सकते हैं पाँच से सात हज़ार में आपका Manage हो जाएगा। और ये जो पाँच से सात हज़ार या आठ से दस हज़ार जो आपका महीना खर्चा होने वाला है, तो देखिए यहाँ पे कहीं भी आप रहेंगे, आप अपने घर में भी रहेंगे या कहीं भी रहेंगे तो खर्चा तो वहाँ भी होने वाला है। यहाँ जब आप आए हैं तो एक्स्ट्रा क्या जा रहा है, आपका जो रूम रेंट जा रहा है, रूम रेंट जा रहा है थोड़ा बहुत, मीन्स अगर सपोज यहाँ आपका दस हज़ार खर्चा, तो आप अपने घर में या कहीं भी रहेंगे तो आपका पर्सनल आपके ऊपर एटलीस्ट चार पाँच हज़ार खर्चा तो है। तो जो आपका एक्स्ट्रा खर्चा है वो आपका सिर्फ जो भी है, एक मान के चलते कि चार पाँच हज़ार रुपये आपको Manage करना है, तो आपका जो एक्स्ट्रा खर्चा है यहाँ पे, तो वो मान लीजिए कि वो चार पाँच हज़ार ही है। और चलिए मैं कहता हूँ कि पूरा आपका जो भी महीने का सात आठ हज़ार या दस हज़ार जो भी खर्चा है, अगर आप actor हैं, आप अपना काम जानते हैं और आपकी तैयारी पूरी है और आपने अपने अच्छे आपके फ़ोटोग्राफ्स हैं आपके पास, आपने अपने वीडियोस बनाए हुए हैं और पूरा इंडस्ट्री में उनको सर्कुलेट किया हुआ है, तो इतना काम आपको महीने में मिल सकता है कि ये आठ दस हज़ार रुपये खर्चा निकालना एक actor के लिए कोई बड़ी बात नहीं है। आप अगर महीने में तीन दिन चार दिन काम कर लेते हैं ना, तो ये खर्चा निकल जाता है। अगर आपको महीने में तीन चार दिन भी काम नहीं मिल रहा तो फिर ये सोचने वाली बात है कि यार कहीं अपने अंदर कुछ कमी है। हाँ, आपको प्रॉब्लम कब तक है, जब तक आपको काम नहीं मिलता है। तो नॉर्मली काम मिलने में यहाँ आपको, अगर आप actor हो और आपकी तैयारी है, आप प्रॉपर प्लानिंग के साथ आए हो, तो दो से तीन महीना लगता है, इससे ज़्यादा नहीं लगता। मेरे पास मेरा अपना एक्सपीरियंस ये है कि मेरे पास जो आते हैं बच्चे या लड़के जो भी आए हैं सीखने, काम करने, एक दिग्विजय करके एक लड़का मेरे पास आया था, उसको एक हफ्ते में काम मिला था, क्योंकि आते ही आया, अपना उसने रहने का अरेंजमेंट किया, मेरे पास आया, मैंने उसका ऑडिशन लिया, परफेक्ट था, मैंने इसको एक वीडियो लिंक बना के दिया और वीडियो लिंक बना के कॉन्टैक्ट्स कॉन्टैक्ट्स उसको दे दिए और उसके बाद वो उसने मेल किया। मेल करने के बाद उसको एक हफ्ते में कॉल आ गया और पहले हफ्ते में उसने शूट किया था, दो दिन का शूट था उसका, फोर थाउजेंड पर डे उसका पेमेंट था, आज से चार साल पहले, ये दो हज़ार सोलह की बात मैं बता रहा हूँ। वो वीडियो का लिंक मैं आपको आई बटन में दूंगा, उसका पूरा उसका एक्सपीरियंस हमने शेयर किया, तो आप देख लेना। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आप actor हो, आपकी तैयारी है, तो फिर वो जो यहाँ काम मिलने में जो है आप दो तीन महीना मैक्सिमम मान के चलो, और काम अगर आप आते हो दस दिन में भी मिल जाता है, पंद्रह दिन में भी मिल जाता है। और जो अनट्रेंड लोग जो मेरे पास आते हैं, जो acting सीखने के हिसाब से आते हैं, तो उनको मैं एक चीज़ बोलता हूँ, छः महीना आप मेरे हिसाब से काम करो, छः महीना जैसा मैं बोलता हूँ वैसा करो, काम नहीं मिलेगा ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है। मैं जितने टाइम से मैं सिखा रहा हूँ तो मैंने देखा है कि तीन से छः महीने में आपको एटलीस्ट नॉलेज हो जाती है, थोड़ा बहुत रिस्पॉन्स आना शुरू हो जाता है और एक साल के अंदर अंदर आदमी स्टैब्लिश हो जाता है। इतना तो हो जाता है कि उसको अपना खर्चा निकलने लग जाए। तो हमारी प्रॉब्लम कब तक है? जब तक हमको काम नहीं मिलता है। तो जितने टाइम हमको काम नहीं मिलता है हमारी प्रॉब्लम उतनी है। अब हम उसको कैसे Manage करेंगे? <clears throat> तो उसके जो है उसका एक तरीका तो ये है, अगर आपके पास पैसा नहीं है तो आप पार्ट टाइम जॉब कर सकते हैं। पार्ट टाइम जॉब यहाँ काफ़ी सारे जैसे डिलीवरी जो ऑनलाइन शॉपिंग कंपनीज हैं उनमें डिलीवरी बॉयज़ का है, पिज़्ज़ा डिलीवरी का है, और काफ़ी इस तरह के कॉल सेंटर्स में है, और काफ़ी तीन घंटे चार घंटे के इस तरह के जॉब्स मिल जाते हैं जहाँ आप अपना एक सर्वाइवल आप निकाल सकते हैं और जो भी ऑडिशन वगैरह आप दे सकते हैं। लेकिन मेरा सजेशन ये है कि आप वो जो पार्ट टाइम जॉब है कि हम यहाँ पे कमाएंगे और फिर हम स्ट्रगल करेंगे, वो थॉट आप मत लेके आओ। आपको अगर आना है ना तो आप ये मान के चलो कि छः महीना मैक्सिमम एक साल या छः मिनिमम छः महीना, इतना मान के चलो कि इतना टाइम मुझे अपनी पॉकेट से अपना खर्चा चलाना है। बट वो खर्चा आपको एक साथ नहीं देना ना, वो मंथली मंथली आएगा। देखो यार, अभी क्या है कि चाहे कोई कितना भी गरीब हो, एक गरीब आदमी भी अगर अपने बच्चे को कहीं दूसरे शहर में पढ़ने भेजता है या काम से भेजता है, तो वो दो चार महीने ये सोच के भेजता है कि नहीं इतने दिन तो मुझे उसको खर्चा देना ही पड़ेगा। <clears throat> पाँच सात हज़ार इतना हर कोई आदमी अफोर्ड करता है, चाहे वो गांव का हो, गरीब हो, कैसा भी हो, तो वो कर सकता है। और अगर आप वो प्लानिंग के साथ आते हैं कि नहीं मैं छः महीना या एक साल मुझे अपने पॉकेट से खर्चा निकालना है, वो एक बजट लेके आते हैं, तो क्या होगा कि अगर यहाँ पार्ट टाइम जॉब का आपको चक्कर में नहीं पड़ना पड़ेगा, आप फुल टाइम acting को दे सकते हो। सपोज़ आपने कहीं पे अपने फ़ोटोज़ दे रखे हैं, आप कहीं ऑडिशन दिया हुआ है और आप कहीं पार्ट टाइम जॉब कर रहे हो दो घंटे तीन घंटे की, और आपके पास शाम को कॉल आता है कि भाई कल सुबह सात बजे का शूट है, इतना पेमेंट है और आपका चार दिन का काम है, इतना आपको पेमेंट मिलेगा, आपको पर डे तीन हज़ार या चार हज़ार पाँच हज़ार जो भी एक मिनिमम पेमेंट तीन से पाँच हज़ार होता है वो आपको मिलेगा। मैं कहता हूँ चार हज़ार भी मिलेगा, तो चार दिन का आपका होता सोलह हज़ार। तो आप बट लेकिन वो पार्ट टाइम जॉब कर रहे हो आप, आपका जो वहाँ पे जहाँ काम कर रहे हो आपको छुट्टी दे नहीं दे एंड टाइम पे, तो तो क्या करोगे आप? तो या तो आपको जॉब छोड़ना है या काम छोड़ना है, कोई एक चीज़ आप करोगे। तो बेटर ऑप्शन ये है कि एटलीस्ट छः महीना बिल्कुल मेंटली फ्री रहो कि आपको दिन रात acting ही करना है, क्योंकि पार्ट टाइम जॉब करके आप जॉब करोगे, जॉब के बाद जॉब की टेंशन, तो वो नहीं हो पाता है। आई होप आपको आपके सवाल का जवाब मिला होगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Best of luck.